महिला टी ट्वेंटी विश्व कप में भारत के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आई है। भारत जिसकी की सेमीफाइनल में पहुँचने की संभावना लगभग खत्म हो चुकी थी, लेकिन अब ऑस्ट्रेलिया ने जिस तरह से न्यूजीलैंड पर एक बड़ी जीत दर्ज की है, उसके बाद भारत की सेमीफाइनल में पहुँचने की उम्मीदें फिर से परवान चढ़ने लगी हैं और भारत लगभग सेमीफाइनल में पहुँच गया है। अगर भारत अपने अगले दोनों मैच जीत जाता है तो बड़ी आसानी से वो सेमीफाइनल में पहुँच जाएगा। जी हाँ, इस समय महिलाओं का टी ट्वेंटी विश्व कप चल रहा है और यहाँ पर भारतीय टीम फिलहाल तो संकट में थी, लेकिन जिस तरह से ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड को बड़े अंतर से हरा दिया है, उसके बाद अब भारतीय टीम काफी कंफर्टेबल स्थिति में पहुँच चुकी है। तो क्या कुछ हुआ है टी ट्वेंटी विश्व कप में, हम आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। गौरतलब है कि भारतीय टीम ने पाकिस्तान को तो हराया था, लेकिन न्यूजीलैंड के हाथों करारी हार के बाद भारतीय महिलाओं की टीम के विश्व कप से बाहर होने पर खतरा मंडराने लगा था। लेकिन अब न्यूजीलैंड की हार के साथ भारत का रास्ता साफ हो गया। ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड को 60 रनों से करारी शिकस्त दे दी है। अब भारत का सेमीफाइनल में पहुँचना मुमकिन लग रहा है। जी हां, टीम इंडिया इस वक्त नंबर 4 पर बनी हुई है और अगर अब भारत अपने दोनों मुकाबले जीत जाता है तो भारत सेमीफाइनल में पहुँच जाएगा। भारत का मुकाबला श्रीलंका के खिलाफ 9 अक्टूबर को है और वो इस मैच में जीत हासिल करके नंबर 2 पर पहुँच जाएगा। इस समय भारत, पाकिस्तान और न्यूजीलैंड इनके दो-दो अंक हैं, जबकि ऑस्ट्रेलिया के 4 अंक हैं और वो टॉप पर है। अगर हम पॉइंट्स तालिका पर नजर डालें तो यहां पर ऑस्ट्रेलिया टॉप पर है, जिसने 2 मैच में से 2 जीते हैं और उसका जो नेट रन रेट है वो प्लस में 2.524 है, जबकि पाकिस्तान नंबर 2 पर है अपने नेट रन रेट के हिसाब से, क्योंकि पाकिस्तान ने भी 2 मैच में एक मैच जीता, एक मैच हारा है, लेकिन नेट रन रेट उसका प्लस में है पॉइंट ट्रिपल फाइव, जबकि न्यूजीलैंड नंबर 3 पर है, एक मैच जीत और एक मैच हार में, जबकि इंडिया नंबर 4 पर है क्योंकि इसका नेट रन रेट माइनस में है, माइनस वन पॉइंट टू वन सेवन है। श्रीलंका ने कोई भी मैच नहीं जीता और वो नंबर 5 पर है। गौरतलब है कि इस विश्व कप में सभी टीमों को 2 ग्रुप में बांटा गया है और हर एक ग्रुप की टॉप 2 टीमें सेमीफाइनल में जाएँगी और सेमीफाइनल से सीधे फाइनल के लिए क्वालिफाई करेंगी। यहां पर अगर हम मैच की बात करें तो अभी ऑस्ट्रेलिया के 2 मैच बाकी हैं पाकिस्तान और इंडिया के साथ, पाकिस्तान के 2 मैच बाकी है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के साथ, या न्यूजीलैंड के भी 2 मैच बाकी है पाकिस्तान और श्रीलंका के साथ, इंडिया के भी 2 मैच बाकी है श्रीलंका ऑस्ट्रेलिया के साथ और श्रीलंका के 2 मैच बाकी है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के साथ। यहां पर अगर इंडिया अपने दोनों मैच यानी श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया से मैच जीत जाता है तो भारत को किसी भी टीम के प्रदर्शन पर नजर नहीं रखनी है, कुछ भी होता रहे भारत सीधे सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर जाएगा। लेकिन अगर कुछ और गड़बड़ होती है तो फिर भारत को पाकिस्तान के और न्यूजीलैंड के मैचों पर नजर रखनी पड़ेगी। तो कुल मिलाकर के ये था वो गणित जिस तरह से भारत अब आसानी से सेमीफाइनल में पहुँच जाएगा। कुल मिलाकर के भारतीय महिलाओं के सेमीफाइनल में पहुँचने की संभावना पर आप लोगों का क्या विचार है, अपनी राय कमेंट करके जरूर दें। क्या भारत अपने अगले दोनों मैच श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया को हरा करके आसानी से सेमीफाइनल में पहुँच जाएगा? अपनी राय कमेंट करके जरूर दें। साथ ही स्पोर्ट्स के ऐसे सभी अपडेट्स के लिए Safalatanama चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।